आज मैं आपको पांच ऐसी टिप्स देने वाला हूं जिससे आपका YouTube shorts का चैनल जल्दी से जल्दी ग्रो करेगा। मैं हूं vedant और वेलकम है आपका techno vedant चैनल में। आप सब जानते हैं YouTube shorts के अंदर हैशटैग्स बहुत काम करते हैं। एक नहीं दो नहीं, कम से कम आप चार से पांच हैशटैग जरूर ऐड करें। पर कौन सी निश में कौन सा हैशटैग वायरल है, कौन सा ऐड करना चाहिए, सबसे पहले मैं आपको वही बताऊंगा। इस पेज का लिंक मैं नीचे दे दूंगा, यहाँ पे आपको 200 से भी ज़्यादा हैशटैग मिलेंगे। अगर आप YouTube shorts का गेमिंग चैनल क्रिएट कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे काफ़ी सारे हैशटैग मिल जाएंगे। ठीक वैसे ही अगर आपका फूड चैनल है, beauty, fashion, entertainment, tech, education, इस तरह के काफ़ी सारे आपको हैशटैग्स यहाँ पे मिलने वाले हैं। 2021 में सबसे ज़्यादा हैशटैग्स कौन से यूज़ करे गए थे उसकी भी लिस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगी। मोटिवेशनल चैनल है, व्लॉग है आपका, 200 से भी ज़्यादा आपको हैशटैग इस पेज में मिल जाएंगे। इसके साथ साथ मैं आपको एक वेबसाइट और बता देता हूँ जहाँ से आप हैशटैग को क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए आपको गूगल में जाना है, वहां पर लिखना है YouTube shorts hashtag जनरेटर। इनमें से आप किसी भी लिंक को क्लिक कर सकते हैं। मैंने फर्स्ट लिंक का जस्ट एक एग्जाम्पल लिया है। यहाँ पे आपको अपना कीवर्ड लिखना है। फॉर एग्जाम्पल आप कोई कॉमेडी वीडियो बना रहे हैं तो यहाँ पे आप कॉमेडी लिख के जनरेट टैग्स के ऊपर आपने क्लिक करना है और कुछ ही सेकंड में आपको ये कुछ हैशटैग्स जनरेट करके दे देगा। सेकंड पॉइंट है टाइमिंग। जब भी आप YouTube shorts क्रिएट करते हैं तो आपको 60 सेकंड्स के अंदर ही आपको अपना शॉर्ट्स कंप्लीट करना पड़ता है। पर कुछ लोग वॉच टाइम जल्दी कंप्लीट करने के चक्कर में YouTube shorts के वीडियो को 58-59 सेकंड्स का बना देते हैं, भले वो इंटरेस्टिंग ना भी हो। ये गलती ही आपको ले डूबती है और आपको खुद ही नहीं पता लगता। जब भी आप अपना YouTube shorts का वीडियो बनाते हैं तो एटलीस्ट घर में किसी मेंबर को ज़रूर दिखाए, जिससे आपको रिव्यू मिल सके कि हाँ इस शॉर्ट में उतना दम नहीं है, या तो इस शॉर्ट को डिलीट करे या तो उसे इतना शॉर्ट कर दे जिससे कि उसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट आने लग जाए। आप वॉच टाइम जल्दी कंप्लीट करने के चक्कर में YouTube shorts लंबा क्रिएट कर देते हो, लोग उसे देखते नहीं है और YouTube उसे प्रमोट नहीं करता। अगर आप 20 सेकंड का इंटरेस्टिंग शॉर्ट्स बनाओगे तो उसे ज़्यादा लोग देखेंगे, जल्दी वॉच टाइम कंप्लीट होगा। भले 58 या 59 सेकंड्स का शॉर्ट का ऐसा वीडियो बना दिया जिसमें किसी को इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा और 10 या 20 सेकंड के अंदर वो आपके शॉर्ट को एग्जिट करके दूसरा शॉर्ट देखने लग जाता है। तो इस समय YouTube समझ जाता है कि आपके शॉर्ट्स में वो बात बिल्कुल भी नहीं है। मैं किसी भी टाइम लिमिट की बात नहीं करूंगा। अगर आपका शॉर्ट इंटरेस्टिंग है तो आप उसे 59 सेकंड्स का करें, नहीं तो 10, 15, 20 सेकंड्स में ही उसे कंप्लीट कर दे। थर्ड पॉइंट है यूनिक और इंटरेस्टिंग। ये हर कोई तो जानता है, पर आज आके सारे वही कॉमेडी, मोटिवेशनल, टेक इसी में लग जाते हैं। क्या आप जानते हैं YouTube भी आपको खुद बताता है कि आप कौन से YouTube shorts का चैनल क्रिएट करो। सेकंड वाले वीडियो में मैंने ये बताया कि अब YouTube आपको बताएगा कि शॉर्ट्स के लिए कौन सा चैनल बेस्ट है, और फर्स्ट वाले वीडियो में मैंने आपको 15 आइडियाज दिया है। दोनों के लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में तो मिल जाएंगे। अगर आपके पास कोई यूनिक आइडिया है तो उसे आप शॉर्ट्स में ज़रूर डालें। ऐसा ना करें कि किसी का शॉर्ट देखा उसके व्यूज आ रहे हैं और खुद का भी शॉर्ट क्रिएट कर लिया।
फोर्थ टिप का आप जरूर ध्यान रखिए, वो है टेक्स्ट। कितने लोग ऐसा करते हैं कि पीछे से अपनी वॉइस तो दे देते हैं पर आगे एक स्टिल इमेज होती है या फिर एक सिंपल सी एनिमेशन चलती है, उसके ऊपर कोई टेक्स्ट नहीं होता। YouTube shorts कहता है कि जब भी आप शॉर्ट्स क्रिएट करें तो ऑडियंस को क्लियर होना चाहिए कि आप एटलीस्ट उसे क्या समझा रहे हैं। अगर आप टेक्स्ट फॉर्मेट में भी लिखेंगे तो ऑडियंस के लिए इजी हो जाएगा सुनने के साथ साथ उसको देखना, नहीं तो थोड़ा सा बोर लगेगा, इंटरेस्टिंग नहीं लगेगा। हो सकता है YouTube आपके उस वीडियो को प्रमोट ही ना करे, क्योंकि जस्ट अगर आपने वॉइस ओवर देनी है तो आप पॉडकास्ट को भी यूज कर सकते हैं। और कितने शॉर्ट्स मैंने ऐसे देखे कि पीछे बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा होता है और स्क्रीन के ऊपर ना तो कोई टेक्स्ट आ रहा होता है, जस्ट एक सिंपल बताया जा रहा होता है कि वेबसाइट पे क्लिक करो, उसके बाद इस पेज पे जाओ, वहां से उस चीज को डाउनलोड कर लो। सिर्फ पॉइंटर चल रहा होता है, उससे यूजर को समझने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। और YouTube shorts कभी नहीं चाहेगा कि उसके यूजर को किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आए। अगर आप वॉइस ओवर कर रहे हो या बैकग्राउंड में म्यूजिक ऐड कर रहे हो तो उसमें टेक्स्ट का यूज जरूर करो। बिना टेक्स्ट के हो सकता है आपका शॉर्ट उतना वायरल ना हो जितना जल्दी होना चाहिए। Last but not the least, fifth point, आपको रेगुलर रहना पड़ेगा। ये तो बहुत कॉमन सी बात है, आप में से सारे लोग जानते होंगे, पर कई की बार ये जानने के बाद भी कितने लोग इसको इग्नोर कर देते हैं। मैं आपको यही प्रेफर करूंगा, आप अपना नया चैनल क्रिएट करें YouTube shorts के लिए। अगर आपका कोई और चैनल अभी चल रहा है उसके साथ शॉर्ट्स मिक्स ना करें, करने को कर सकते हैं, पर जब आप एक सेपरेट चैनल स्टार्ट करेंगे तो उसमें आपको जल्दी और अच्छा इफेक्ट मिलेगा। कम से कम डेली 5 वीडियोस तो अपलोड करें, उसमें से कौन सा वायरल होगा ये हम में से किसी को भी नहीं पता। डेली 5 वीडियो तो महीने के 150 वीडियो, 150 में से भी अगर 5 वीडियो भी वायरल होगा तो फ्रेंड्स वो 5 वीडियो कितने वीडियोस को लेके निकलेंगे। और YouTube का एल्गोरिदम भी यही कहता है कि जब आपके 2-3 वीडियो वायरल हो जाते हैं तो शॉर्ट्स के अंदर आपके ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आने लग जाते हैं। अगर कोई भी आपके वीडियोस को पूरा नहीं देखेगा, आधे में ही स्टॉप कर देगा, तो YouTube भी आपके शॉर्ट्स को प्रमोट नहीं करेगा। तो कम से कम टारगेट बना के चले 150 वीडियो का, उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं तो ज़रूर करें, और उसके बाद आपको रिजल्ट खुद दिख जाएगा। एक बार ट्राई करके देखो तभी पता लगेगा। बस यही एक शॉर्ट इन्फॉर्मेशन देनी थी। ऐसे ही टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।